नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Deepak Tripathi और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel HM coaching classes में। दोस्तों बहुत बड़ी खुशखबरी आ रही है और बहुत बहुत जरूरी खबर जो कि आपको शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है इस वीडियो को, क्योंकि ये आपके लिए बहुत बेहतरीन खबर है। अगर आपने एनटीपीसी का फॉर्म डाला हुआ था तो समझ लीजिए एनटीपीसी का रिजल्ट बिल्कुल आ चुका है और अब आपका सीबीटी टू कब होना है ये भी डेट आ चुकी है। चलिए आइए देखते हैं कि यहाँ पर एनटीपीसी ने एक जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया है। ये नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं साइड में, government of India ministry of railways railway recruitment board centralised employment notice CEN zero one दो हजार उन्नीस for recruitment of various NTPC graduate and under graduate posts. यहाँ पर नोटिस आया है CBT one result and CBT two schedule. CBT two का शेड्यूल भी आया है, सीबीटी वन का रिजल्ट कब आएगा इसका नोटिस भी आया है। देखिए फर्स्ट पॉइंट में क्या दिया गया है, first stage computer based test was held in seven phases from December दो अट्ठाईस दो हजार बीस टू जुलाई इकतीस दो हजार इक्कीस। यहाँ जुलाई इकतीस तक यहाँ पर जो परीक्षा हुई है। Point number two, the result of first stage computer based test CBT one is currently under process and he and the result are tentatively scheduled to be published in the official websites of RRBs by January 15 2022। 15 जनवरी 2022 को आपका रिजल्ट आपके सामने होगा मेरे प्यारे दोस्तों। अगर यहाँ पर थर्ड पॉइंट पढ़ा जाए तो the second stage computer based test CBT two exam for candidates who get shortlisted in CBT one, जो लोग सीबीटी वन में शॉर्टलिस्टेड होंगे, पास होंगे, is tentatively scheduled to be held from February 14 से 18, 14 से 18 फरवरी 2022 में जो है सीबीटी टू की परीक्षा भी होगी। ये आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी <laughs> हो सकती है। Subject to the prevailing condition and government guidelines issued from time to time in view of handling of the COVID-19 pandemic. अच्छा, ये सारी यहाँ पर जो अब डिटेल दी गई है, लेकिन मैं आपको क्या बता रहा हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको ये बोला गया है कि ऑफिशियल वेबसाइट में लगातार बने रहना है और चेक करते रहना है। ये बिल्कुल ऑफिशियल नोटिस है। और ये देखिए पांच बारह दो हजार इक्कीस, ये पांच तारीख दो हजार इक्कीस को रिलीज हुआ है, अभी अभी आया है और मैंने आपको इसे अभी अभी दिखाया है। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए और लगातार हमसे बने रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब आप सीबीटी टू के लिए पूरे जोश के साथ लग जाएं, क्योंकि अब आपके जो पेपर है वो फरवरी में होंगे सीबीटी टू के, और रिजल्ट आपका पंद्रह जनवरी को आ जाएगा।
तो चलिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। अगर आपने अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं तो भाई बेल आइकन को भी दबा लीजिए, क्योंकि बेल आइकन प्रेस करने से क्या होगा, जैसे ही मैं कोई अपडेट लाता हूं वैसे ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। मैं आपको अब नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।